हेलो फ्रेंड्स, SAFAL STEPS में आप सबका एक बार फिर स्वागत है। एग्जाम के लिए उपयोगी प्रश्नों की श्रृंखला में आज लोग हम लोग डिस्कस करेंगे राजस्थान की विधानसभा से संबंधित प्रश्न। आप जानते हैं कि ये स्टेट polity का टॉपिक है और स्टेट polity राजस्थान के सभी एग्जाम्स का हिस्सा है। उसमें भी विधानसभा से जुड़े हुए सवाल लगभग सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आइए चेक करते हैं। 90% क्वेश्चन या लगभग सभी क्वेश्चन हम लोगों ने वही चुने हैं जो पहले एग्जाम में पूछे गए हैं, बार बार रिपीट होते हैं। और इन क्वेश्चंस को आप आगे भी इंपॉर्टेंट मान के ये समझ सकते हैं कि आगे आने वाले एग्जाम में भी यही क्वेश्चन या ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो आइए देखते हैं सबसे पहले question number one. Question number one आप ध्यान से देखें अगर, तो ये वीडियो भर्ती में 2021 में पूछा गया, दैट मीन्स वीडियो प्री के एग्जाम में ये पूछा गया। और इसके साथ साथ जूनियर अकाउंटेंट भर्ती में भी 2021 में पूछा गया। जूनियर अकाउंटेंट भर्ती का मतलब है जो विद्युत विभाग की भर्ती हुई थी, उसमें भी ये सवाल आया। अब क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन से विधानसभा चुनाव में राजस्थान विधानसभा के सदस्यों की संख्या एक सौ चौरासी से बढ़ाकर 200 कर दी गई थी। तो राजस्थान में पहले विधानसभा सदस्यों की संख्या 184 थी, जिसको बढ़ा के 200 किया गया। हमें बताना है कि कौन से चुनाव में हुआ। विधानसभा के बारे में एक एक लाइन आपको ठीक से याद करनी पड़ेगी कि कब कब क्या क्या बड़े बड़े परिवर्तन हुए। तो इसका सही जवाब है छठे विधानसभा चुनाव में। अब छठे विधानसभा चुनाव के बारे में हम लोग देखें तो 1977 से 1980 तक इस विधानसभा का कार्यकाल रहा था और वर्तमान में राजस्थान में 15वीं विधानसभा चल रही है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, जेल प्रहरी एग्जाम 2017 में पूछा गया, राजस्थान में राज्य मंत्री और संसदीय सचिव की व्यवस्था कब प्रारंभ की गई। देखिए राजस्थान के अंदर राज्य मंत्री और संसदीय सचिव ये दोनों पद बनाए जाते हैं। इनमें से आप जानते हैं कि एक शब्द है मंत्री, तो एक मंत्री पद है। मंत्रियों में भी हम बोलते हैं कि कैबिनेट मंत्री, तो मंत्री तो कैबिनेट मंत्री भी होता है और राज्य मंत्री भी होता है, लेकिन संसदीय सचिव मंत्रियों के अलावा एक और पद है। बेसिकली जब मुख्यमंत्री अपने मंत्रिमंडल में कैबिनेट में कुछ विशेष चर्चा करते हैं तो उस समय सभी मंत्रियों को आमंत्रित नहीं किया जाता। जो मंत्री मुख्यमंत्री के साथ में मंत्रिमंडल की चर्चाओं में शामिल होते हैं उनको हम लोग कैबिनेट मंत्री बोलते हैं। एक तरह से सीनियर मंत्री का दर्जा उनका होता है। उनके साथ साथ कुछ मंत्री और बनाए जाते हैं जो राज्य मंत्री हैं, जो कैबिनेट का हिस्सा तो नहीं है लेकिन किसी मंत्रालय के कार्यभार उनको दिए जा सकते हैं। उनमें दो ऑप्शंस होते हैं। कभी-कभी एक मंत्रालय जिसके अंदर एक केंद्रीय मंत्री, एक, एक कैबिनेट मंत्री हैं, उनके साथ में एक राज्य मंत्री को लगा दिया जाता है। और कुछ ऐसे मंत्रालय होते हैं जिनमें एक राज्य मंत्री को ही स्वतंत्र प्रभार या इंडिपेंडेंट चार्ज देके पूरा मंत्रालय उनको सौंप दिया जाता है। तो दोनों चीज़ें वहाँ पे होती है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि जब कोई भी पॉलिटिकल पार्टी चुनाव जीत के आती है तो जिन जिन लोगों ने उस पॉलिटिकल पार्टी को सहयोग किया है, मतलब जो विधानसभा से चुन के आए हैं, उनमें से सभी लोगों को संतुष्ट करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मंत्री बनाने की होड़ रहती है। लेकिन बेहिसाब मंत्री बनाए नहीं जा सकते क्योंकि टोटल स्ट्रेंथ का 15% के आसपास ही मंत्री हो सकते हैं, इससे ज़्यादा हो नहीं सकते। इसलिए वहाँ पे अब उन लोगों को फ़ायदा कैसे पहुँचाया जाए, इसलिए एक नया पद क्रिएट कर दिया गया जिसका नाम संसदीय सचिव है। संसदीय सचिव मंत्री नहीं होता, इसलिए वो 15% के क्राइटेरिया में गिना नहीं जाता, बट उसकी जो सुख सुविधाएं हैं, उसका जो औहदा है वो संसदीय सचिव के समान ही रहता है। इस संबंध में आपने दिल्ली में आम आदमी पार्टी का केस देखा होगा। दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने लगभग सभी लोग जो चुनाव जीत के आए सभी को संसदीय सचिव दुनिया भर के बना दिए। बाद में इस केस में रिट पिटीशन फाइल हुई और रिट पिटीशन के बाद में उन लोगों को हटाया गया। तो हमारा क्वेश्चन था कि राजस्थान में ये दोनों पद कब से प्रारंभ किए गए? आंसर होगा हमारा चौथी विधानसभा। तो आंसर हो गया हमारा चौथी विधानसभा, और चौथी विधानसभा का कार्यकाल 1967 से लेके 72 तक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हेडमास्टर एग्जाम 2012 में पूछा गया, राजस्थान की प्रस्तावित विधान परिषद में अधिक से अधिक सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? हम लोग ये जानते हैं कि राजस्थान में विधान परिषद है नहीं, लेकिन उस समय प्रस्तावित थी। अगर प्रस्तावित होगी तो उसके अंदर अधिकतम सदस्य कितने होंगे? तो वहाँ पे अधिकतम सदस्य थे 66, क्योंकि नॉर्मली जो विधानसभा सदस्य होते हैं उसके एक तिहाई सदस्य यहाँ पे हो सकते हैं, तो राजस्थान में अधिकतम 66 थे। आर्टिकल नंबर इस संबंध में 111 है, एक सौ इकहत्तर है। 171 नंबर आर्टिकल ये बताता है कि विधान परिषद की संरचना कैसे होगी, और मैंने आपको बताया कि जो हमारी विधानसभा की सदस्य संख्या होती है उसका एक तिहाई तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंट सदस्य हो सकते हैं। तो 200 का एक तिहाई करेंगे तो 66 आएगा, उतने सदस्य हो सकते हैं। लेकिन उसमें भी एक रूल है कि किसी भी कारण जो टोटल सदस्य हैं वो 40 से कम नहीं होने चाहिए, तो मिनिमम 40 होने ज़रूरी हैं। तो हम कह सकते हैं कि राजस्थान में अगर विधान परिषद होती तो 40 से 66 के बीच में सदस्य उसमें हो सकते थे। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है राज्य का महाधिवक्ता। राज्य का महाधिवक्ता विधानमंडल में क्या-क्या कर सकता है? आरएस प्रीलिम्स उन्नीस सौ छियानवे में पूछा गया, एलडीसी एग्जाम 2008 में पूछा गया, और इसके अलावा भी कई भर्तियों में पूछा गया होगा। सभी भर्तियों का डाटा हमारे पास रेडिली अवेलेबल नहीं होता, इसलिए ये लिस्ट लंबी बहुत हो सकती थी, लेकिन यहाँ पे दो ही नाम दिख रहे हैं आपको। क्वेश्चन है कि जो राजस्थान के अंदर महाधिवक्ता या एडवोकेट जनरल होंगे वो इनमें से क्या-क्या काम कर सकते हैं। पहला है, क्या वो विधानसभा में उपस्थित हो सकते हैं? ये बिल्कुल ठीक है, उपस्थित तो हो सकते हैं। क्या वो सदन के कार्यों में सहयोग कर सकते हैं? ये कार्यों में सहयोग सारे ही सदस्य कर सकते हैं, और ये इनडायरेक्टली सहयोग तो कर ही सकते हैं, तो ये भी ठीक है। एक है कि क्या ये भाषण दे सकते हैं और, और मतदान में भाग ले सकते हैं? तो देखिए, महाधिवक्ता बात तो कर सकते हैं, भाषण तो दे सकते हैं, लेकिन उनको मतदान में भाग लेने का हक नहीं है, तो वो मतदान में भाग नहीं ले सकते। तो इसका मतलब ये हुआ कि इनमें से देखा जाए तो ये सारे के सारे ही ठीक हैं, तो आंसर बनेगा हमारा उपयुक्त सभी। उपस्थित भी हो सकते हैं, सहयोग भी कर सकते हैं, भाषण भी दे सकते हैं, लेकिन मतदान नहीं कर सकते। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। इस संबंध में हम सभी जानते हैं आर्टिकल नंबर 165 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है। उसके बाद अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, निम्न में से कौन सा मैच नहीं करता। जो जो मैच करता है उनको छांटते जाएंगे, बाकी सब हटा देंगे। पहला है संविधान का अनुच्छेद 170 विधानसभा की संरचना के बारे में, ये एब्सोल्युटली करेक्ट है, बिल्कुल ठीक है। हम जानते हैं कि आर्टिकल 170 विधानसभा की संरचना के बारे में ही है। आर्टिकल नंबर एक सौ इकहत्तर, सेवन, वन सेवेंटी वन, ये विधान परिषद की संरचना के बारे में, वो विधानसभा और ये विधान परिषद। एक सौ राज्य विधानमंडल की अवधि के बारे में है, लेकिन आर्टिकल नंबर 173 यहाँ पे लिखा हुआ है विधानमंडल के विघटन के बारे में। विधानमंडल के विघटन के बारे में आर्टिकल 173 नहीं 174 है, और 173 में विधानसभा विधानमंडल के सदस्यों की अर्हताएं दी गई हैं, इसलिए ये जो ऑप्शन है ये गलत है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं, 174 विघटन का हो गया और अर्हताओं का आर्टिकल है 173। अच्छा, ये 174 के अंदर सिर्फ विघटन नहीं है, सत्रह अवसान वगैरह, ये सारे के सारे नियम उसी में दिए गए हैं। अगला सवाल आर एस प्री 2010, सवाल ये आया, राजस्थान में निम्न मुख्यमंत्रियों में से कौन से मुख्यमंत्री नियुक्त होते समय राजस्थान विधानसभा के सदस्य नहीं थे? कुछ मुख्यमंत्रियों के नाम यहाँ पे दिए गए हैं जिनमें एक मुख्यमंत्री बनते समय, नियुक्त होते समय राजस्थान में विधानसभा के सदस्य नहीं थे। कौन? टीकाराम पालीवाल जी थे, वसुंधरा राजे जी थी, बरकतुल्ला खान थे, लेकिन जगन्नाथ पहाड़िया नहीं थे। जगन्नाथ पहाड़िया उस समय केंद्र सरकार में केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री हुआ करते थे। बाद में जब बाई इलेक्शन हुए तो बाई इलेक्शन से ये भरतपुर जिले से चुन के तब आए, तो हमारा आंसर बनेगा जगन्नाथ पहाड़िया। उसके बाद अगला सवाल हेडमास्टर एग्जाम 2016 में और सेकंड ग्रेड परीक्षा 2019 में पूछा गया, और आप इन सारे क्वेश्चंस को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। क्वेश्चन आया, विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर प्रतिबंध लगाया गया। किसी भी दल से निर्वाचित सदस्य बाद में दल बदली कर लेते हैं, इसमें प्रतिबंध कैसे लगाया गया, कौन से संशोधन से लगाया गया? तो पहला है संविधान का बावनवां संशोधन, ये बिल्कुल ठीक है, संविधान के बावनवें संशोधन से ही दल बदल के ऊपर प्रतिबंध लगाया गया था। जनता के प्रतिनिधित्व कानून में इस संबंध में नियम नहीं था, बयालीसवें संविधान संशोधन में भी नहीं और चौवालीस में भी नहीं। हम जानते हैं कि बयालीसवां संविधान संशोधन तो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन या लघु संविधान के नाम से जाना जाता है, जिसमें इस संबंध में कोई बात नहीं की गई। चौवालीसवां संशोधन वो है जिसके अंदर संपत्ति के जो मूल अधिकार है, संपत्ति के अधिकार को वहाँ से हटा के और विधिक अधिकार में बदला गया। तो हमारा आंसर होगा आंसर नंबर 52। बावनवां संशोधन उन्नीस सौ पिचासी में, ये भी हम जानते हैं कि इससे दसवीं अनुसूची संविधान के अंदर जोड़ी गई थी और दसवीं अनुसूची संसद और विधानसभा दोनों के सदस्यों के दल बदल के बारे में बताती है। उसके बाद R S pre 2013, S I exam 2021, again देखिए क्वेश्चन दिख रहा है कि रिपीट हो रहा है। किसी विधानसभा में कोई धन विधेयक निम्न में से किसकी अनुमति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जाता? तो अगर विधानसभा में मनी बिल रखना हो तो पहले पूर्वानुमति किसकी चाहिए? तो ये एक सिंपल सवाल है और दो बार पूछा भी गया है, आंसर होगा राज्यपाल। तो राज्यपाल की अनुमति हमें पहले आवश्यक होती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, विधानसभा का सदस्य निर्वाचित होते हुए कोई भी मंत्री कितने समय तक पद पर रह सकता है? R S prelim 2008, LDC exam 2018, again repeat हुआ हुआ क्वेश्चन है। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने पढ़ा कि जगन्नाथ पहाड़िया जी जिस समय राजस्थान में मुख्यमंत्री बने थे उस समय वो विधानसभा के सदस्य नहीं थे, तो ये तो इम्प्लाइड है कि विधानसभा सदस्य ना होते हुए भी कोई व्यक्ति मंत्री मुख्यमंत्री रह सकता है, लेकिन कंडीशन यहाँ पे ये है कि छः महीने के अंदर अंदर उनको विधानसभा की सदस्यता प्राप्त करनी होती है, तो सिक्स मंथ के अंदर विधानमंडल की सदस्यता प्राप्त करनी होती है, तो आंसर होगा छः महीने।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, विधानसभा के अध्यक्ष को वेतन कहाँ से मिलता है? आरएस प्रीलिम 2016, पटवार एग्जाम 2021, रिपीटेटिव क्वेश्चन, बार बार रिपीट होने वाला। हम सभी जानते हैं कि विधानसभा अध्यक्ष को वेतन राज्य की संचित निधि से मिलता है, तो उसका सही जवाब होगा राज्य की संचित निधि। तो राज्यपाल द्वारा गलत जवाब है, संघ की संचित निधि से भी नहीं मिलता और उपयुक्त में से किसी से नहीं, यह भी गलत है। तो सही आंसर होगा राज्य की संचित निधि, consolidated fund of the state. उसके बाद question number next, question number next भी दो बार रिपीट हुआ हुआ सवाल, आर एस प्री 2003, एसआई एग्जाम 2018। किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है जो आपको याद करना पड़ेगा। किसी भी राज्य की विधानसभा में मैक्सिमम 500 सदस्य हो सकते हैं, तो आंसर होगा हमारा 500 और अभी तक कोई भी स्टेट में इतने सदस्य तो नहीं है। इसके बाद में इस संबंध में अगर आप आर्टिकल याद करना चाहें तो आर्टिकल नंबर 170 है जो 500 सदस्यों की मैक्सिमम लिमिट लगाता है। अगला क्वेश्चन rajasthan_Police 2019 और पटवार एग्जाम 2021, रिपीट हुआ हुआ क्वेश्चन। राज्य विधानसभा में निम्नलिखित में से राज्य विधानसभा निम्नलिखित में से किसके निर्वाचन में भाग ले सकती है? तो आप सभी जानते हैं कि दो तरह के इलेक्शन होते हैं, एक तो डायरेक्ट इलेक्शन और एक इनडायरेक्ट, प्रत्यक्ष निर्वाचन और अप्रत्यक्ष निर्वाचन। प्रत्यक्ष निर्वाचन में तो जनता वोट देती है, लेकिन अप्रत्यक्ष निर्वाचन में जो मतदान है वो चुने हुए सदस्यों के द्वारा होता है। तो विधानसभा अप्रत्यक्ष निर्वाचन के माध्यम से कहाँ कहाँ भाग ले सकती है? सबसे पहले राष्ट्रपति के चुनाव बिल्कुल ठीक है, राज्यसभा सदस्य का चुनाव बिल्कुल ठीक है, विधान परिषद का सदस्य बिल्कुल ठीक है, लेकिन उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं ले सकती। तो हमारा जो आंसर बनेगा वो बनेगा बी। तो निर्वाचन में भाग नहीं लेती है, इस क्वेश्चन को कर लीजिए, निर्वाचन में भाग नहीं लेती है। उसके बाद देखते हैं question number next. Question number next है, राजस्थान विधानमंडल में कौन कौन सा सम्मिलित है? देखिए राजस्थान का क्वेश्चन पूछा गया, विधानमंडल पूछते तो हम तीनों कर देते, लेकिन राजस्थान विधानमंडल पूछा गया। राजस्थान विधानमंडल में विधानसभा सम्मिलित है, बिल्कुल ठीक है। विधान परिषद राजस्थान में है नहीं, राज्यपाल हमेशा का अंग होते हैं, तो आंसर होगा ए और सी। आंसर हो जाएगा ए और सी दोनों, ए और सी दोनों। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य विधान परिषद के गठन और समापन का प्रावधान है? तो देखिए गठन और समापन का प्रावधान आर्टिकल नंबर 169 में है, ये सब जानते हैं हम लोग, ये याद करने की बात है। लेकिन इसके साथ अगर हम सारे आर्टिकल देखें तो आर्टिकल नंबर 159, आर्टिकल नंबर 159 राज्यपाल की शपथ के संबंध में बातें करता है। आर्टिकल नंबर 163 ये बताता है कि मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद राज्यपाल के सहयोग के लिए किस तरह से काम करेंगे। 169 जो हमारे क्वेश्चन का सब्जेक्ट मैटर था वो बताता है कि किस तरह से विधान परिषद का गठन होगा और विघटन कैसे होगा। 179 जो है वो हमें ये बताता है कि विधानसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, इनके पद रिक्ति कैसे होगी, ये त्यागपत्र कैसे दे सकते हैं, इनको पद से हटाया कैसे जा सकता है। तो जो सब्जेक्ट क्वेश्चन है इसका आंसर होगा आर्टिकल नंबर 169।
इसके बाद question number next, question number next है, विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए? तो विधानसभा का, विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष चाहिए, लेकिन यही क्वेश्चन अगर विधानसभा के बारे में होता तो न्यूनतम आयु का जवाब होता 25 वर्ष। तो इस क्वेश्चन के अंदर आंसर होगा डी। तो आज की क्लास में, आज के सेशन में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये कंटेंट पसंद आता है हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। हम लोग इसी तरह से आपके लिए एग्ज़ाम के उप-, लिए उपयोगी जानकारी लाते रहेंगे। Thanks a lot.